और भाई अब आग लगाएंगे इसके फ्यूल पर हेलो गाईज मैं हूँ अमित दस्तों आज का आईडिया बहुत ही ज़ादा धमाकिदार है आपने होट एर बलून्स तो देखा होगा एडलीस कोई पिक्चर में या वीडियो में देखा होगा जो बड़ा सा गुबबर होता है नीचे उसमें आदमी बैठके वो उपर उड़ा ले जाता है हवा के दमपर आज हम वैसा ही होट एर बलून बनाएंगे लेकिन छोटे लेवल पे लबक 10-12 फीट साइज का लेकिन काफी मज़ा आने वाला है और आप लोग नीचे जो लाइक का बटन है वो जल्दी से दबातो भाई आज का टारेक्ट है 2,50,000 लाइक का प्लीज पूरा करो और भाई जिन लोगोंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया बाई चैनल सब्सक्राइब कर लो यार ऐसे ही मस्ट मस्ट एक्सपेरिमेंट रेगूलरली आते रहेंगे आप लोग मिस करोगा अगर सब्सक्राइब नहीं चाहिए तो हम जो है इस तरीके की पॉलिथिन का यूज करेंगे जो की बहुत जादा पतली है और भाई काफी बड़ा इसका साइज है तो देखो आपको इसको खोल कर दिखाते हैं पहले और ये जो कलर है ये भी मुझे काफी बड़िया लगाता यार तीस फीट लंबाई है इसकी और भाई ये तो ऐसे ही उड़ रहा है यार हवा में लोग इसको काटते हैं अब आजा और ये जो पन्नी है ना ये छे फीट चोड़ी है लेकिन डबल में है तो इसको काटेंगे तो ये बारा फीट चोड़ी हो जाएगी अब और इसको डबल कर रहे हैं अभी और भाई यहां पर टेप लगा लेते हैं ताकि ये पूरा चिपक जाए और पैक हो जाए अजाएब शुक काटेंगे पूरा आएगे हैं तो ये डिया ओल काहँड़ी है वे वे बार बार बारा परीम के खेड़ी हैं भबल के फाल इर आएग जाएब ये जाएएवाशिया प्टा पना ये तो चाहँवासित वीज़ी है इसको अजाएब दिगरे पार आएबल्स का और भाई इस तरीके का हमने स्ट्रक्चर बना लिया है देखो बास से और इसका यूज करेंगे नीचे का बेस बनाने के लिए और भाई देखो ये जो है जमीन में पड़ा हुआ किस तरीके से लग रहा है काफी बड़ा इसका साइस है ऐसे बात करेंगे 15 फीट है चोड़ाई 12 फीट है और ये है नीचे का बेस तो भाई आज है अगला दिन कल चो अंधेरा हो गया तो हम लोग चले गए थे और यहां पर हमारो जो बलून है वो तयार है इसके अंदर भरेंगे गरम हवा होट एयर क्योंकि एक होट एर बलून है गरम हवा भरने के लिए हम लोग सिलेंडर का यूज करेंगे और ये जो दल है इसमें से निकलेगी फ्लेम और उसको अंधर और लास्ट में क्या करेंगे कि यहां पर कुछ भ्यूल लगा देंगे गर ताकि ये डलता रहे व्टा उपर उड़े तो लगाते हैं जल्दी से कि और फाई फ्लेम को कम कर लेते हैं अंदर डालते हैं इसके उठाना इसको और तच्मत कर देना पन्नी पर आप मात में आप आता में लेकर करें लिए और भाई अब देखो यह जो पन्नी है यह उपर आ रही हमारा जो बलून है उसमें हवा भर रही है वो इन्फलेट हो रहा है और इसके अंदर गुसके अवा बरनी पढ़ रही है और भाई अब आग लगाएंगे इसके फ्यूल पर अरुबज्ग रुजा इससे दागा बांदेगी बढ़िया बढ़िया रुबज्ग अभी छोड़ने बसे और रुफज्ग चाहीश दोनों से बाहनना बढ़ेगा और भाई अपने आप ही जा रहे हवा में फब्रदे और भाई हमारा जो बलून है अरे यार अब तो ऊढ़ ग हमारा जो बलून है अरे यार अब हमें तो उड़ गया और गाइस हमारा जो गोट एर बलून है वह आप देखो कि आस्मान में कितना उपर चला गया है और इसकी जो फ्लेम है वो मुझे उमीद है कि जल्दी ही बुझ जाएगी और ये नीचे गिर जाएगा बट आप लोग देखो कि आर ग्राउंड से कितना उपर है ये एंड ये बिलकुल सक्सेस्फुल रहा है यार हवा के दम पर उड़ रहा है ओ माइगाड और भाई जो बलून है वो लगबग चार पांच किलो मेटर जा चुका है ड्रोन हमारा दो किलो मेटर दूर है बट लेकिन जो बलून है वो इत्रा ज्यादा दूर है कि वो इत्तू साथ दिख रहा है और अब जो है मैं ड्रोन को वापस बुला रहा हूं वहाँ पर दो बंदे जा चुके है अब हम लोग भी वहां ट्राय करेंगो उसको ढूनने की अगर मिलता है बट यार कितना मस्त से उड़ा है तुरंत हावा में चला गया और उसमें छोटा सा एक हमने कपड़ा वांदा है डीजल में भूगया हुआ तो अभी जो है यार मैं बहुत एक्साइड़ हो रहा हूं विकस सक्सेस्फुल हो गई चीज तो भाई बलून को ढूनते ढूनते हम लोग पांच किलोमेटर आ चुके हैं हाईवे से हटके हम लोग अब खेतों में आ चुके हैं लगबग हमारा होई चुका है वैसे सक्सेस्फुल है लाइक कर देना यार इस सीज के लिए और नजारा देखो आप केतों का इस इतने रस्ते है यार कन्विजन हो रहा है कि यार कहां पर जंगलों में आगे गया ओहो हुआ रस्ता देखो बढ़िया राप आईक लेके आया यार गाड़ी तो जाती नहीं यहां पर दोस्तों लगभग 8 किलोमेटर हम लोग आच चुके नहीं मिला बलून एक बड़ ड्रोन से सर्च कर रहे है में भी मिल जाए क्योंकि ऐसा तो पूरा जंगल सा है चारो तरफ नहीं मिल रहा तो भाई फाइनली हमको हमारा जो बलून है वो मिल चुका है और मैं आपको बताता हूं स्टोरी क्या हुआ हम लोग इसको डूनने के लिए निकले हमने सारा सर्च कर लिया हर जगे पर डेड़ घंटा डून लिया ड्रोन उडा लिया दो बार बट यह नहीं मिला पूरा लेकिन उसके बाद में हमको लोकेशन आती है कि जा हम लोग धून रहे थे हमने जहां से उड़ाया था उससे ल अगर आपको इस वीडियो में आया मज़ा तो लाइक जरू से बनता है भाई हमने इसको अरली मौरिंग उड़ाया था लेकिन अब भी का टाइम साड़े-दस बज़ रहे हैं मतलब धूप और यह बहुत तेस तो अब हम भी घर पे जलते हैं आप लोग प्लीज बिना लाइ बहुत मैज़दार था चैनल को सब्स्राइब कर लो ऐसी और मस्त मस्त वीडियो के लिए तो चलो फिर मिलते हैं लिए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार बाई बाई